नमस्कार, मैं Abhinav Sonu आप सभी का Aroma Classes पे स्वागत करता हूं। जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि आज मैं आप लोग के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूं, जिसका नाम है स्वेज नहर, Suez canal. World map series का ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि इससे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। एक प्रश्न तो आप लोग बार-बार प्रीवियस ईयर पेपर में देखते भी होंगे कि कौन सा नहर है जो लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है, तो वह कौन है? स्वेज नहर है। परंतु इसके अलावा भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो है वह स्वेज नहर से बनते हैं। जैसे स्वेज नहर का निर्माण किस प्रायद्वीप को काट कर किया गया है, स्वेज नहर पर कौन दो प्रमुख झील अवस्थित है, स्वेज नहर पर कौन-कौन सा प्रमुख पोर्ट यानी कि बंदरगाह अवस्थित है। इस प्रकार से कई सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं वह आपको स्वेज नहर से बनते हैं, जो कि आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। इन सभी प्रश्नों पर से हम आज पर्दा उठाएंगे। आप इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे, एकदम कंसेप्ट के साथ, मैप के साथ आपको हम ये बतलाने जा रहे हैं और इसी वीडियो में सब कुछ आपको याद हो जाएगा। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं स्वेज नहर के बारे में। जैसा कि आप हमारे पीछे देख रहे हैं, यह क्या है, africa का मैप है। तो इसमें पहले हम लोग लोकेट कर लेते हैं कि भाई लाल सागर है कहाँ पर। ठीक है, थोड़ा जूम करते हैं इस फिगर को, डायग्राम को, मैप को देखिएगा। अगर यहाँ पे अगर गौर से देखिए तो नीला कलर का जो हिस्सा दिख रहा है यही आपका लाल सागर है। एकदम लास्ट तक बने रहेंगे, यही हमारा क्या है, लाल सागर है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, रेड सी कहते हैं। और ऊपर जो यह नीला कलर का पोर्शन देख रहे हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं, भूमध्य सागर, या इसी को मेडिटेरियन सी के नाम से जानते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति को लाल सागर से भूमध्य सागर जाना है तो इस रूट होके जा सकते हैं। लेकिन देखिए यहां पर क्या है, एक स्थल मौजूद है, लैंड मास मौजूद है, जो तीन तरफ से जल से क्या है, घिरा हुआ है। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, सिनाई प्रायद्वीप कहते हैं। इसका नाम क्या है, सिनाई पेनिनसुला है, या इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सिनाई प्रायद्वीप के नाम से जानते हैं। प्रायद्वीप किसको कहते हैं कि वैसा लैंड मास जो तीन तरफ से जल राशि से घिरा हो उसको हम लोग पेनिनसुला कहते हैं या प्रायद्वीप कहते हैं। जैसे आप दक्षिण भारत को देखेंगे तो दक्षिण भारत तीन तरफ से जल राशियों से घिरा है। जैसे पश्चिम में आपको क्या है तो अरब सागर है, पूरब की बात करें तो बंगाल की खाड़ी है, दक्षिण में क्या अवस्थित है तो हिंद महासागर अवस्थित है। इसलिए दक्षिण भारत को हम लोग पेनिनसुलर इंडिया के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर क्या है, सिनाई प्रायद्वीप है, सिनाई पेनिनसुला है। इसका मतलब यह क्या है कि तीन तरफ से जल राशि से घिरा है। तो यदि किसी व्यक्ति को लाल सागर से भूमध्य सागर जाना हो तो उसको सिनाई प्रायद्वीप क्या करना पड़ेगा, क्रॉस करना पड़ेगा, पार करना पड़ेगा। लेकिन अगर कोई पैदल जा रहा है, स्थल मार्ग का उपयोग कर रहा है, तब तो सिनाई प्रायद्वीप को क्रॉस करके चला जाएगा। लेकिन अगर किसी को जल मार्ग के द्वारा जाना हो, जहाज के द्वारा जाना हो, तो सिनाई प्रायद्वीप को रहते हुए यह कभी भी लाल सागर से भूमध्य सागर नहीं जा सकता, क्योंकि जहाज जो है वह स्थल को तो पार नहीं करेगा। तो इसको देखते हुए क्या किया गया, इस सिनाई प्रायद्वीप को काट कर एक नहर का निर्माण कर दिया गया। इस सिनाई प्रायद्वीप को काट कर एक नहर बनाया गया और इसी नहर को क्या कहा गया, स्वेज नहर कहा गया। तो जो आप लोग याद करते होंगे कि स्वेज नहर किस दो जल राशियों को जोड़ता है, तो यह लाल सागर को किससे जोड़ता है, भूमध्य सागर से जोड़ता है। दूसरा प्रश्न बनता है कि स्वेज नहर का निर्माण किस प्रायद्वीप को काट कर किया गया, तो स्वेज नहर का निर्माण सिनाई प्रायद्वीप को काट कर किया गया। अब मन में सवाल उठता है कि स्वेज सिनाई प्रायद्वीप किसका हिस्सा है। देखिए यहाँ पे लाल सागर के इधर हमारा africa है और लाल सागर के इधर हमारा क्या है, एशिया है। तो ये भी एक प्रश्न बनता है कि लाल सागर किन दो महादेशों के बीच अवस्थित है, तो africa और एशिया के मध्य यह क्या है, अवस्थित है। तो अब सवाल उठता है कि सिनाई प्रायद्वीप किसका हिस्सा है, africa का हिस्सा है कि एशिया का हिस्सा है, क्योंकि बीच में आपको लग रहा होगा कि ये कनेक्टेड है, लेकिन यह वास्तव में क्या है, africa का हिस्सा है। और africa में भी किसका हिस्सा है, मिस्र का हिस्सा है, इजिप्ट का हिस्सा है। तो अगर आपसे प्रश्न दे दे कि सिनाई प्रायद्वीप किसका हिस्सा है, तो हम बोलेंगे यह मिस्र का हिस्सा है। अगर कंटिनेंट का, महादेश का नाम पूछेगा तो हम क्या बोल सकते हैं, africa बोल सकते हैं। तो आइए आगे और भी इसका डिटेल में देखते हैं। यहाँ हम लिख भी दिए हैं जो भी समझाए हैं। पहला तो बताएं कि यह सिनाई स्वेज नहर कहाँ अवस्थित है, मिस्र में अवस्थित है, क्योंकि अभी जस्ट बतलाएं कि मिस्र में ही सिनाई प्रायद्वीप है और सिनाई प्रायद्वीप को ही काट कर स्वेज नहर बनाया गया, इसलिए स्वेज नहर कहाँ अवस्थित है, मिस्र में अवस्थित है। यह किसको जोड़ता है, तो यह लाल सागर को किससे जोड़ता है, भूमध्य सागर से क्या करता है, जोड़ता है। ये आप लोग जानते भी होंगे। अब तीसरा जो है, इसका निर्माण कैसे किया गया, तो इसका निर्माण सिनाई प्रायद्वीप को, सिनाई पेनिनसुला को काट कर किया गया। और आपको जान के आश्चर्य लगेगा कि स्वेज नहर के निर्माण में लगभग 10 वर्षों का समय लगा। इसका निर्माण आरंभ कब हुआ, तो अठारह सौ उनसठ में इसका निर्माण आरंभ हुआ और समाप्त कब हुआ है, तो 1869, अठारह सौ उनहत्तर में यह क्या हुआ, बन के तैयार हुआ। देखिए आजकल हम लोग का तकनीक बहुत ज्यादा विकसित है, बहुत कम समय में हम बहुत बड़े-बड़े ब्रिज का निर्माण कर दे रहे हैं, बहुत लंबा नहर का निर्माण कर दे रहे हैं। लेकिन 1850, अठारह सौ उनसठ के समय में उतना तकनीक विकसित नहीं था, उतना मशीन नहीं था जो बहुत कम समय में किसी नहर का निर्माण कर सकते थे। और यही कारण है कि लगभग 10 वर्षों का समय लगा है। अब कुछ देखते हैं इस पे कौन-कौन सा महत्वपूर्ण पोर्ट है, कौन-कौन सा महत्वपूर्ण झील जो है वह आपको स्वेज नहर पे अवस्थित है। तो अभी जस्ट बतलाएं कि स्वेज नहर जो है यह भूमध्य सागर को किससे जोड़ता है? लाल सागर से जोड़ता है। बीच में जो लाइन हम ड्रॉ किए हैं यह लाइन किसको दर्शा रहा है? स्वेज नहर को दर्शा रहा है। तो इस लाइन से, इस डायग्राम से ही क्लियर हो रहा है कि स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ता है। अब इस स्वेज नहर पे दो प्रमुख बंदरगाह अवस्थित है। एक का नाम है पोर्ट सईद जो भूमध्य सागर के निकट मौजूद है, और दूसरा हमारा क्या है? पोर्ट तौफिक है जो लाल सागर के निकट क्या है? मौजूद है। इसके अलावा तीन प्रमुख झील भी स्वेज नहर पर मौजूद है। एक का नाम है टिमसा झील, दूसरे का नाम है ग्रेट बिटर झील और तीसरे का नाम है लिटिल बिटर झील मौजूद है। और स्वेज खाड़ी जो है यह लाल सागर के निकट क्या है? मौजूद है। तो यदि आपसे प्रश्न दे दे कि भाई स्वेज नहर पर दो प्रमुख बंदरगाह कौन सा है, तो पोर्ट सईद और पोर्ट तौफिक। पोर्ट सईद कहाँ है? तो भूमध्य सागर के निकट, मेडिटेरियन सी के निकट, और पोर्ट तौफिक जो है वह रेड सी, लाल सागर के निकट मौजूद है। इसके अलावा lake Timsah, great bitter lake और लिटिल बिटर लेक जो है यह स्वेज नहर पर क्या है? अवस्थित है। स्वेज की खाड़ी लाल सागर के निकट मौजूद है। तो ये हमारा रहा स्वेज नहर के बारे में जानकारी। उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको जरूर शेयर कीजिए। आप शेयर कीजिएगा तो मुझे लगेगा कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है। इसी प्रकार से और भी रोचक वीडियो लेके आते रहेंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी महत्वपूर्ण रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you आप सभी का।